हेलो गाइस वेलकम बाक टो आज चानल सो जैसे कि आज से इगनु के एक्जाम जो है स्टार्ट है फाइनल यर्ज के लिए तो हम आज की वीडियो थोड़ी सी हमारी लेट होगी है कि फर्स सेशन के एक्जाम जो है आज का फर्स सेशन का एक्जाम मौनिंग सेशन का वो स्टार के नहीं भी होंगे तो पट हमने वीडियो फिर भी आपके लिए लाई है तो आप इस वीडियो को धिहान से देख लेना और शेयर भी कर देना अपने फ्रेंज के साथ जिन्होंने इतनु का एक्जाम देना है आज के वीडियो में बात करने वाले है कि आपको क्या चीजें जो हैं एक्जामिनेशन हाल में कम्पल्सरी लेकर जानी ही होंगे वो भी अपनी सबसे बहुत करते हैं हमारी hall ticket की आपको hall ticket की print out लेके जाना ही जाना है उसके बिना तो आपको examination hall में enter करने नहीं देंगे जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि कुछ बच्चों के hall ticket पे photograph लगी हुई है बट बहुत सारे बच्चों के hall ticket पे photograph अवेलेबल नहीं है इस बार तो आपने घर से ही उसको passport size photograph को लगाना है पेस्ट करना है और उसको खुदी टेस्ट भी करना लाइक आपने क्या करना है उस पे signature कर देने है अपने signature करने है आपको किसी gazetted officer से करवाने की जुरूरित नहीं है आपको खुदी self test करना है ठीक है यह definitely आपको लेकर जाना ही जान आपको अपना ओरिजिनल हॉल इक अडेंटी कार्ट लेकर जाना है कुछ ऐसा दिखता है जो offline mode से आता है online mode पे अगर आपके पास है तो भी आपको colored निकाल के लेके जाना जिन बचों के पास घर पे नहीं आया हुआ है और आइडेंटी कार्ट जिनका नहीं है या गुम किय लेकिन printed निकालना ब्लैक इंवाइट मत निकालना तो यह आपको compulsory लेकर जाना है अगर आपको पास original है तो original ही लेकर जाना है उसकी photocopy मत लेकर जाना ठीक है next आपको है mask mask आपको लेकर नहीं जाना है आपको पहन कर ही जाना है आपको बिना mask के entry नहीं मिलेगी examination hall में so please इस which is very very important आपको hand sanitizer अपना लेकर ही जाना है चाहे आप small bottle वाला ले लो या जैसा मर्जी ले लो जो आपको easy लगता है carry करना बट आपको अपना hand sanitizer लेकर ही जाना examination hall में वो बहुत ही जादा important अपने हाथों को बार-बार sanitize करते रहना examination के time पे because आपकी health भी सबसे जादा important है exams के साथ साथ so please hand sanitizer definitely लेकर जाना next अपनी water bottle ले जाना खुद की water bottle लेकर जाना किसी और की मत depend पहले इगनू में होता था जब exams के time होता था कि वो खुदी circulate करा देते थे पानी वेगरा but it's better कि वो अभी हमें कोई चीज की confirmation नहीं वो करें क्या पता कर भी दें क्यों खुदी circulate करा दें but better है आप अपनी खुद की water bottle लेके जाओ क्योंकि इस time पे आप किसी और से dependent रहो वो safe नहीं है तो इसलिए please अपनी water bottle खुद ले जाना बहुत important है अपनी water bottle लेके जाना अपकी examination hall में next आपके है identity card कोई भी identity card जैसे की pan card, अदार card, water card, driving license, कुछ भी identity card अपना जो है रख लेना safer side के लिए आज तक वैसे मांगते नहीं है कभी IGNU में के examinations में कि आपका कोई identity card दिखाओ पट इस बार IGNU के exam साब सब लोग जानते हैं किस तरीके से हो रहे हैं तो इसलिए better है आप अपना ये identity card किसी भी type का जो भी आपके पास available है अपने साथ रख लो बहुत important है last but not the least अपना pen और pencil लेकर जाना कोई भी सारी pen pencil rubber scale जो भी सारी equipment होती है exams के टाइम पर वो अपनी लेकर जाना क्योंकि बहुत सारे बच्चे से करते थे कि भूल जाते थे कि ओ मेरे का pen खतम हो गया जो भी हो गया तो प्लीज अपना समान लेकर जाना किसी ओर पर मत depend रखना extra रख लो लेकिन अपना रखो ठीक है यह कुछ important आपके लिए हमने बाते थी जो हमने आपको के साथ share की है तो प्लीज आप उनको अपने friends के साथ भी share कर देना इस video को और प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब क पर मिलेंगे और बेल नोटिफिकेशन को अन कर लेना ताकि आपको कोई भी वीडियो मिसना हो